याद होना चाहिए, इसीलिए कह रहे हैं नीट का एग्जाम निकालने के लिए कुछ चीज याद करना बहुत जरूरी है। मैं तीनों यहाँ बनाऊंगा क्योंकि मुझे एक्सप्लेन करना है, आप इन तीनों को याद रखिएगा। तो ये क्वेश्चन देखते ही टिक करा जा सकता है। अब ये ना सोचिए मैं एक्सप्लेन करूंगा तो एक्सप्लेन में देखिए तीन रिलेशन कौन कौन सा जी, पहले क्वेश्चन देखो कह रहा है which of the following relation does not give the equation of adiabatic process where terms above their meaning, मतलब मीनिंग का मतलब सर टेम्परेचर, प्रेशर, वॉल्यूम। आइए यहां से मैं बनाना शुरू करते हैं। पहला रिलेशन लगभग हर बच्चे को पता होता है, पीवी की power gamma equal to constant. मेरी बात से सहमत हो? तो पहला ये रिलेशन होता है, तो ये रिलेशन होता है, ठीक है। उसके बाद इसको सारे टर्म में दिया है तो सबका आपको बनाना पड़ेगा। तो हम एक काम करते हैं, ये पी वी इक्वल टू क्या है, एन आर टी। मैं फिर से सब बना के आपको दिखाता हूं। लेक्चर थोड़ा सा लेंदी होगा लेकिन सिस्टमेटिकली सीखेंगे, है ना। अब इसमें अगर मान लीजिए हम v को रिप्लेस करते हैं, तो अभी रिप्लेस किया था फिर दोबारा कर रहा हूं, एन आर टी अपॉन पी। यहां मैं सिस्टमेटिकली लिख दूंगा, नोट कर दूंगा, अब नोट करना है। ये है P, यहां पर हो जाएगा N R T divided by P की power gamma equal to constant को मैं की लिखता हूं। P की पावर गामा आएगा, T की पावर गामा, P ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा P की पावर वन माइनस गामा और T की power gamma equal to constant. दूसरा जो रिलेशंस है, मेरा ऐसा मानना है आपको इसे याद रखना है, समझे कि नहीं? बोलो जी। दो रिलेशन हुआ, याद कर लो, एग्जाम ही के तो एग्जाम निकलने के बाद भूल जाना, कोई दिक्कत नहीं है, वहां निकालना ना पड़े तो ज्यादा बेटर है। तो मैंने पीवी भी निकाला, पीटी भी निकाला। अब हम लोग किस में निकालते हैं, अ, दूसरा एक और रिलेशन निकाल सकते हैं। अच्छा, इसमें टिक करना चाहो तो कर भी सकते हो। देखो पीवी की गामा सही है, हमें क्वेश्चन के हिसाब से नहीं कर रहा अभी, मैं जो रिलेशन सही मिल रहा है ये सही है, क्वेश्चन के हिसाब से नहीं। और पी की पावर वन ये भी सही है हमारा, मेरी बात से सहमत हो। एक टीवी वाला भी मैं आपको बना के दिखाता हूं। हमारे पास जो रिलेशन है पीवी की power gamma equal to constant, अक्सर बच्चों को यही याद रहता है, तीनों में से कोई एक याद कर सकते हैं, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि आप इसे याद रखो, इसे याद रखेंगे तो हमारे पास ये पी वी इक्वल टू कितना होता है जी, एन आर टी होता है। पी को अगर रिप्लेस करेंगे तो ये हो जाएगा N R T divided by V हो जाएगा। पी के जगह आप वैल्यू रख दीजिए, ये हो जाएगा N R T upon V और ये हो जाएगा वी की power gamma equal to constant.
ठीक है भाई। अब ये ये तो कांस्टेंट है, उधर कांस्टेंट हो जाएगा, ये टी होगा, वी की पावर वन है, वी की पावर गामा, तो टी वी की power gamma minus one equal to क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। मेरी बात से सहमत हो? बोलो जी। तो ये जो है आपको याद रखना चाहिए मेरे हिसाब से। अब देखिए इसमें कौन सा सही है, ये भी हमारा सही है क्वेश्चन के हिसाब से, अरे क्वेश्चन कह रहे हैं ये रिलेशन के हिसाब से, लेकिन इसमें पूछा क्या है, इसमें कौन सा रिलेशन सही नहीं है, तो कौन सा रिलेशन नहीं सही है, डी वाला नहीं सही है। तो अगर ये याद होता तो पी की पावर वन माइनस गामा होता है, यहाँ पी की पावर गामा लिख दिया है, तो गलत वाला आंसर आसानी से आप सर्च कर लेते, और जब आंसर आप सर्च कर लेंगे टिक कर दीजिए, बस सीधी सी बात।